Hi guys, welcome to my YouTube channel nta net classes. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी। गाइस, आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है paper-2 कॉमर्स की unit-1, जिसमें है theories of international business. So guys, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। ठीक है, आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगी, तो जल्दी से चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Let's get started. Okay, so what is international trade? तो इंटरनेशनल ट्रेड को शुरू करने से पहले अगर हम ये सोचें कि what is trade, trade ही क्या होता है, तो ट्रेड होता है guys exchange of goods and services between two people और एंटिटीज। दो लोगों के बीच में या दो एंटिटीज़ के बीच में गुड्स एंड सर्विसेज का एक्सचेंज। जब हम गुड्स को एक इंसान से दूसरे इंसान को एक्सचेंज करते हैं, ठीक है, तो उसी को ही ट्रेड कहा जाता है। Then international trade क्या है, जब उसी एक्सचेंज को हम टू डिफरेंट कंट्रीज़ के पीपल के बीच में करते हैं तो उसे इंटरनेशनल ट्रेड कहा जाता है। ये बहुत ही सिंपल टर्म में मैं आपको समझा रही हूँ, ठीक है। ओके, सो जो इंटरनेशनल ट्रेड है उसकी थ्योरीज हैं, ठीक है, तो उन थ्योरीज को है जो वो टू टाइप्स में उसको डिवाइड किया गया है। तो ये जो है वो जो क्लासिकल थ्योरीज हैं, जो हिस्टोरिकली पहले जिस तरह से ट्रेड होता था ये उनके ऊपर बेस्ड हैं, तो इसे क्लासिकल थ्योरी कहा जाता है। ओके, then modern जो है वो फर्म बेस्ड थ्योरी है, ये फर्म को बेस मान के इन थ्योरीज को लिया गया है, तो ये थ्योरीज मॉडर्न थ्योरीज है। ओके, तो इस वीडियो में हम जस्ट क्लासिकल थ्योरीज को डिस्कस करेंगे। इसमें चार थ्योरी हैं, theory of mercantilism, theory of absolute cost advantage, theory of comparative advantage and Heckscher Ohlin की थ्योरी, ठीक है। और एक है इसमें पैराडॉक्स, जिसको मैं डिस्कस करूंगी इसी वीडियो में। ओके, तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सो क्लासिकल थ्योरी में सबसे पहले थ्योरी आती है theory of mercantilism. So theory of mercantilism जो है वो क्या बताती है, तो बेसिकली ये थ्योरी जो है वो 16th century में डेवलप की गई थी। ओके, सो तो ये थ्योरी बताती है कि किसी भी कंट्री की जो वेल्थ है उसको हम गोल्ड और सिल्वर होल्डिंग से ही डिटरमाइन कर सकते हैं। मीन्स ये थ्योरी ये मानती है कि किसी कंट्री के पास जितना ज़्यादा गोल्ड या सिल्वर होगा उस कंट्री की जो वेल्थ है वो उतनी ही बेटर मानी जाएगी। अगर किसी कंट्री के पास कम गोल्ड है या सिल्वर कम है तो उसकी वेल्थ उतनी बेटर नहीं मानी जाएगी, ठीक है। तो ये थ्योरी जो है वो ये बिलीव करती है कि country should increase its holding of golds and silver, की कंट्री को जो है अपनी गोल्ड और सिल्वर की होल्डिंग्स को है जो वो ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज़ करना चाहिए, एक्सपोर्ट को प्रमोट करके, ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करके, क्योंकि जितना ज़्यादा हम एक्सपोर्ट करेंगे उतना ही हमारी कंट्री में गोल्ड और सिल्वर आएंगे और वो ज़्यादा से ज़्यादा उसका स्टॉक बढ़ेगा और जितना हम कम इंपोर्ट करेंगे उतना बेटर रहेगा और हमारी कंट्री से कम से कम जो है वो गोल्ड बाहर जाएगा, ठीक है। तो ये थ्योरी बेसिकली यही बताती है। बाकी इसमें हमें दिया हुआ तो इसको आप देख लीजिएगा, ये आपके लिए नोट्स ही रख लीजिए आप, तो ये यहाँ से आप नोट कर सकते हो और मैं आपको इसका क्रक्स सा जल्दी से बता देती हूँ। ओके, तो what second आती है theory of absolute cost advantage. जो theory of absolute cost advantage है वो एडम स्मिथ ने 1776 में अपनी बुक वेल्थ ऑफ नेशंस में दी है। ओके, तो ये थ्योरी क्या बताती है, तो ये थ्योरी जो है वो फोकस करती है on the ability of the country to produce a good more efficiently than another nation, कि कोई कंट्री की किसी गुड को प्रोड्यूस करने में कितनी एफिशिएंसी है, इसी चीज़ के ऊपर फोकस करती है। Smith reason that trade between countries, ये बताते हैं कि कंट्रीज़ के बीच में जो ट्रेड है उसको गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के द्वारा उसको रिस्ट्रिक्ट नहीं करना चाहिए। जो ट्रेड है वो नेचुरली फ्लो करना चाहिए according to market forces, market forces से ही उसको चलना चाहिए, ना कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के थ्रू उसको रिस्ट्रिक्ट कर देना चाहिए, ठीक है। He stated that trade should flow naturally according to market state forces, ठीक है। तो ये इसमें एक एग्जांपल के थ्रू मैं आपको समझाती हूँ कि देखिए कोई कंट्री है वो कोई प्रोडक्ट बना रही है, वो उसको बहुत ही सस्ते में, ठीक है, मान लीजिए इंडिया है वो कोई मोबाइल फ़ोन बना रही है, उसको 10,000 पे, मतलब टोटल उसकी कॉस्ट जो है बैठ रही है, मीन्स 10,000 में उसको बना रही है, ठीक है। और उसी मोबाइल को जापान है वो उसको 20,000 में बना रहा है। ओके, तो इंडिया के पास उस फ़ोन को बनाने में उसकी एडवांटेज है, वो जापान की अपेक्षा उसको सस्ते में बना रहा है, ठीक है, तो उसके पास उसकी एडवांटेज है। तो इंडिया को क्या करना चाहिए कि उस फ़ोन के ऊपर अपने सारे रिसोर्सेज लगा देने चाहिए और उसमें स्पेशलाइजेशन, ठीक है, उसमें स्पेशलाइजेशन को हासिल करना चाहिए, ठीक है। और अगर कंट्री सिमिलरली क्या है कि कंट्री बी जो है या अदर कंट्री, जैसे कि हमने एग्जांपल लिया जापान, तो वो अगर किसी अदर प्रोडक्ट में उसकी स्पेशलाइजेशन है या उसमें उसकी एडवांटेज है तो उसको उसकी स्पेशलाइजेशन पर फोकस करना चाहिए, ठीक है। ये थ्योरी यही बताती है। तो स्पेशलाइजेशन से क्या होगा कि कंट्री एफिशिएंसी को जनरेट कर लेगी और जो लेबर फोर्सेस हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा स्किल्ड हो जाएंगी, क्योंकि वो सेम ही टास्क को बार बार कर रही हैं, ठीक है। सो तो इससे क्या होगा कि production would also become more efficient, production जो होगी वो भी ज़्यादा एफिशिएंट हो जाएगी, because there would be an incentive to create faster and better production method to increase the specialization, है ना। तो स्पेशलाइजेशन के उसके पास ज़्यादा से ज़्यादा मेथड होंगे। Then उसके बाद आती है थ्योरी ऑफ कंपैरेटिव एडवांटेज। जो हमने थ्योरी ऑफ कॉस्ट एडवांटेज पढ़ी, ठीक है, इसमें कुछ कमियां थी, तो इन कमियों को दूर करने के लिए डेविड रिकार्डो, ठीक है, डेविड रिकार्डो जो इंग्लिश इकोनॉमिस्ट थे, उन्होंने इस थ्योरी को इंट्रोड्यूस किया 1817 में। तो क्योंकि जो पिछली थ्योरी थी theory of absolute cost advantage, तो इसकी सबसे बड़ी कमी ये थी कि हमें यही नहीं पता लग रहा था कि हमारी किस प्रोडक्ट में हमारी एडवांटेज है, है ना। हो सकता है हमारी दो प्रोडक्ट में एडवांटेज हो, तो इस चीज़ की जो ये जो लिमिटेशंस थी बहुत बड़ी, इसको दूर करने के लिए इन्होंने थ्योरी ऑफ कंपैरेटिव एडवांटेज को दिया। तो रिकार्डो ने क्या कहा कि हो सकता है कि country A had the absolute advantage in a production of both products, कि कंट्री ए के पास दो प्रोडक्ट में एडवांटेज हो, है ना, तो स्पेशलाइजेशन हो, तो उन दोनों कंट्रीज में स्टिल जो है वो ट्रेड हो सकता है। Then comparative advantage occurs when a country can not produce a product more efficiently than the other country, क्योंकि जो कंपैरेटिव एडवांटेज जो थ्योरी है ये उसी टाइम ऑकर होती है जब कोई कंट्री किसी प्रोडक्ट को मोर एफिशिएंटली या उसको चीपर रेट में नहीं बना पाती है, तो उस टाइम ये थ्योरी जो है वो ऑकर होती है। However it can produce the product better and more efficiently than it does other goods. Okay, जो कंपैरेटिव एडवांटेज है वो फोकस करती है रिलेटिव प्रोडक्टिविटी के ऊपर, जो एब्सोल्यूट एडवांटेज थ्योरी थी वो एब्सोल्यूट प्रोडक्टिविटी के ऊपर फोकस करती है। ओके, सो उसके बाद नेक्स्ट थ्योरी आती है हेक्शर ओहलिन थ्योरी, जिसको फैक्टर प्रोपोर्शन थ्योरी भी बोला जाता है। तो जो दो हमने थ्योरी पढ़ी तो उसमें स्मिथ और रिकार्डो, ठीक है, ये दोनों ही ये डिटरमाइन नहीं कर पा रहे थे कि कौन सी कंट्री के पास कौन सी गुड को प्रोड्यूस करने में उनके पास उनकी एडवांटेज है। ओके, तो उन्होंने एली हेक्शर एंड बर्टिल ओहलिन नाम के जो दो स्वीडिश इकोनॉमिक्स थे, उन्होंने ये थ्योरी जो है वो डेवलप की। तो ये थ्योरी क्या किस चीज़ के ऊपर फोकस करती है, तो ये थ्योरी फोकस करती है, focus their attention on how a country could gain comparative advantage by producing products that utilized factors that were in abundance in the country. देखिए ये थ्योरी क्या बोलना चाह रही है कि जो कंट्री के पास जिस फैक्टर्स में उनकी अबंडेंस है, उनकी भरमार है, ठीक है, उन्हीं प्रोडक्ट्स को उन्हें प्रोड्यूस करके उनकी एक्सपोर्ट करना चाहिए, ठीक है। The theory is based on countries production factors. इनकी थ्योरी जो बेस करती है प्रोडक्शन फैक्टर्स के ऊपर। We all know that की production factors land, labour and capital, ठीक है। तो लैंड, लेबर एंड कैपिटल के ऊपर ही बेस थी। तो इनका मानना था कि that the cost of any factor of resource was a function of supply and demand, कि किसी भी फैक्टर या रिसोर्स की जो कॉस्ट है वो उसके सप्लाई एंड डिमांड का फंक्शन है। मैं आपको बताती हूँ सिंपल टर्म्स में।
जो factors that were in great supply relative to demand would be cheaper. जिस फैक्टर की ग्रेट सप्लाई है डिमांड की अपेक्षा, मीन सप्लाई ज़्यादा है डिमांड कम है, तो वो सस्ता होगा, ठीक है। फैक्टर्स इन ग्रेट डिमांड, जिसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है रिलेटिव टू सप्लाई, सप्लाई कम है तो वो ज़्यादा महंगा होगा, ठीक है। इसी को ही फैक्टर प्रोपोर्शन थ्योरी बोला जाता है। Okay, it stated that countries would produce the export goods that required resources or factors that were in great supply and therefore cheaper production factors। कि कंट्रीज को है जो वो उन्हीं प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करना चाहिए, ठीक है, जिनके रिसोर्सेज या फैक्टर्स जो है वो जिनकी सप्लाई ज़्यादा होगी और प्रोडक्शन जो है वो चीपर होगी, उनको हमें एक्सपोर्ट करना है। और countries would import goods that required resources that were in short supply but higher demand. उन गुड्स को इंपोर्ट करना है जिनकी सप्लाई शॉर्ट है, कम है और डिमांड बहुत ज़्यादा है। अगर आपको मैं सिंपल टर्म्स में बताऊं तो ये थ्योरी यही बताती है कि बेसिकली अमेरिका जो एक कंट्री है, तो अमेरिका में क्या है कि वहाँ पे लेबर इंटेंसिव नहीं है टेक्नोलॉजी, ठीक है, वहाँ पे कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी है, लेबर सस्ती नहीं है। तो ये थ्योरी ये मानती है कि अमेरिका को कैपिटल इंटेंसिव प्रोडक्ट्स को बना के उनको एक्सपोर्ट करना चाहिए और लेबर इंटेंसिव गुड्स को जो है वो इंपोर्ट करना चाहिए, ठीक है, ये थ्योरी ये बताती है। ओके, then उसके बाद है पैराडॉक्स, लियोन्टिफ पैराडॉक्स। तो लियोन्टिफ पैराडॉक्स जो है वो एक American economist Wassily W Leontief, उन्होंने एक स्टडी की, तो उन्होंने ये पैराडॉक्स तब दिया था। तो उन्होंने ये बताया, उन्होंने ये क्लोजली नोट किया that the United States was abundant in capital and therefore should export more capital intensive goods. जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि जो यूनाइटेड स्टेट्स है, अमेरिका है, उनके पास कैपिटल की भरमार है, ठीक है, कैपिटल अबंडेंट है, कैपिटल इंटेंसिव वो कंट्री है, तो वहाँ पे उनको क्या है वो मोर कैपिटल इंटेंसिव गुड्स को जो है वो उनको एक्सपोर्ट करना चाहिए था, ठीक है। बट जब उन्होंने एक्चुअल डाटा को देखा, जब उन्होंने रिसर्च की, तो वो ऑपोजिट निकली, ठीक है। तो यूनाइटेड स्टेट्स ने क्या किया कि वो ज़्यादा से ज़्यादा कैपिटल गुड्स को इंपोर्ट कर रहे थे, ठीक है। जो थ्योरी थी फैक्टर प्रोपोर्शन थ्योरी, उसके अकॉर्डिंग उनको कैपिटल इंटेंसिव गुड्स को एक्सपोर्ट करना था। बट जब उन्होंने एक रिसर्च की लियोन्टिफ ने, तो उन्होंने ये पाया कि अमेरिका में कैपिटल इंटेंसिव गुड्स को इंपोर्ट किया जा रहा है, ठीक है। तो जो ये पैराडॉक्स है, ये जो हमारी कंपैरेटिव एडवांटेज थ्योरी है, ठीक है, तो उसका जो है वो रिवर्स है फैक्टर प्रोपोर्शन थ्योरी का, सॉरी फैक्टर प्रोपोर्शन थ्योरी का ये रिवर्स है। ओके, तो ये यही मानता है कि कैपिटल इंटेंसिव जो कंट्री है उनको कैपिटल इंटेंसिव गुड्स को एक्सपोर्ट करना चाहिए, बट जो लियोन्टिफ पैराडॉक्स है ये इसका उल्टा है। उसमें ये देखा गया कि जब उन्होंने रिसर्च की, स्टडी की, तो उसमें ये देखा कि एक्चुअल में अमेरिका जो है वो कैपिटल इंटेंसिव गुड्स को इंपोर्ट कर रहा है और जो लेबर इंटेंसिव गुड्स हैं उनको एक्सपोर्ट कर रहा है। ये उसका उल्टा है जो कि फैक्टर प्रोपोर्शन थ्योरी में बताया। तो ये फैक्टर प्रोपोर्शन थ्योरी का ही उल्टा है, उसका ही रिवर्स है। ओके, तो I hope guys आपको समझ में आ गया होगा। सो जो मॉडर्न बेस्ड थ्योरी है उनको हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टडी करेंगे, ठीक है। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thanks for watching, और फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। Thank you so much, bye bye, take care. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।